हाँ जी, नमस्कार सभी को। एनसीईआरटी हिस्ट्री की आज हमारी जो तैयारी चल रही है उसका डे 21 लेक्चर 9। आज जो हमने टॉपिक कवर करना है, लास्ट लेक्चर में हम दिल्ली सल्तनत बारे पढ़ रहे थे, तो मोहम्मद बिन तुगलक बारे सारे इंपॉर्टेंट रूलर्स में से उनके बारे पढ़ना रह गया और उसके बाद मुगल्स का ओवरव्यू करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मोहम्मद बिन तुगलक के बारे पढ़ते हैं। देखो, मोहम्मद बिन तुगलक का जो रूल है ना, ये अपने आप में बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल है, क्योंकि मोहम्मद बिन तुगलक ने बहुत सारे ऐसे फैसले लिए जिन्हें दोनों तरीके से देखा जाता है। तो अगर तो ये सारे फैसले सही निकल आते, अगर इनका जो एक्चुअल पर्पस था वो अगर सही तरीके से इम्प्लीमेंट हो जाते और उस तरीके से चीजें टर्न आउट हो जाती, ये फैसले शायद बहुत ही बेहतरीन भी साबित होते। वहीं पे दूसरी साइड पे, क्योंकि ये बहुत सारे इनमें से फैसले नहीं आपके सही तरीके से इम्प्लीमेंट किए गए, मोहम्मद बिन तुगलक हिस्ट्री में बदनाम भी बहुत हैं कि इन्होंने इंडिया के अंदर बहुत सारे रिसोर्सेज वेस्ट की और दिल्ली सल्तनत का जितना बड़ा एम्पायर बन चुका था, मोहम्मद बिन तुगलक को जितना बड़ा एम्पायर मिला था, नीचे साउथ इंडिया, तमिलनाडु वाला एरिया छोड़ के बाकी सारा, और यहाँ पे अफगानिस्तान तक की बॉर्डर तक का एरिया, ये सारा का सारा इन्हें मिला हुआ था। ये जो इतना बड़ा एम्पायर आपका मिला हुआ था, ये धीरे धीरे मोहम्मद बिन तुगलक के ही टाइम पे टूटता गया और छोटा होता गया। तो मोहम्मद बिन तुगलक के बारे थोड़ी सी चीजें हम पढ़ते हैं, इनके बारे में एक्चुअली जो चीज डिटेल में पढ़ेंगे वो जैसे आपको पहले बताया, जब हम डिटेल में मिडीवल इंडिया पढ़ेंगे तब ज्यादा चीजें पढ़ेंगे। देखो, वैसे अलाउद्दीन खिलजी के बाद जो कुर्सी मिली थी वो गाजी मलिक को मिली थी, जिन्होंने कुर्सी पे बैठ के अपना नाम रखा था गयासुद्दीन तुगलक। उनके सबसे बड़े बेटे थे मोहम्मद बिन तुगलक। ठीक है, सबसे पहला ब्लंडर या इसे कॉन्स्पिरेसी भी माना जाता है अपने आप को राजा बनाने के लिए, कि उन्होंने, मतलब ये भी माना जाता है कि उनकी ब्लंडर के कारण उनके फादर जो थे गयासुद्दीन तुगलक, उनकी डेथ हुई, या उन्होंने कॉन्स्पिरेसी ऐसी की, उन्होंने ऐसी साजिश रची कि उनके फादर की डेथ हो गई। तो वो बैटल से आए, बैटल से आए, जीत के आ रहे थे वो वापस दिल्ली, तो उनकी शान में, उनकी सेलिब्रेशन में इन्होंने एक बहुत बड़ा टेंट बनवाया, बहुत बड़ी सेलिब्रेशन की जगह बनवाई, पर वो सारी लक्कड़ की बनवाई थी, वुडन का सारा का सारा स्ट्रक्चर था। अब जब गयासुद्दीन तुगलक वापस आए, तब वो और उनके सारे कमांडर्स जो थे उनके स्वागत के लिए मोहम्मद बिन तुगलक बाहर खड़े थे। उन्होंने स्वागत किया और उन्होंने बोला आप चलिए अंदर, मैं आता हूँ। तो गयासुद्दीन तुगलक, उनके सारे कमांडर्स ने भारी भारी, उस टाइम पे आर्मर ही बहुत भारी होते थे जो सारे शरीर पे पहने होते थे, तो वो जब उस पूरे स्ट्रक्चर के अंदर एंटर किए, वो लक्कड़ का पूरा स्ट्रक्चर हिलने लगा और वो उन्हीं के ऊपर कोलैप्स कर गया। अब जब वो उन्हीं के ऊपर कोलैप्स कर गए, उनकी डेथ हो गई और ऑब्वियसली फिर कुर्सी मोहम्मद बिन तुगलक ने हथिया ली।
ठीक है, तो या तो ये उनकी नासमझी थी कि उन्हें पता नहीं था कि लकड़ का स्ट्रक्चर इतनी ज़्यादा वाइब्रेशन और इतना भार से नहीं कर पाएगा, या ऑब्वियसली कॉन्स्पिरेसी भी माना जाता है कि उन्होंने जानबूझ के ही ऐसा किया। ठीक है, इनके टाइम पे इब्न बतूता, देखो इब्न बतूता हिस्ट्री मोरक्को, ये आपके अफ्रीका, नॉर्थ अफ्रीका जो है, नॉर्थ वेस्टर्न अफ्रीका, यहाँ पे देश पड़ता है मोरक्को अफ्रीका के। यहाँ से इन्होंने ट्रैवल करके सारी दुनिया घूमते हुए इंडिया और बाद में साउथ इंडिया, विजयनगर एम्पायर, वहाँ भी गए थे ये। तो इब्न बतूता ने बहुत ज़्यादा दुनिया में ट्रैवल किया। ये एक्चुअली जो प्रॉपर ट्रैवलर होते थे वही सारी दुनिया चल चल के एक तरह से इन्होंने घूमी है, तो हर चीज़ एक्सपीरियंस की हुई है। तो इन्होंने भी अपनी बुक में मोहम्मद बिन तुगलक के बारे लिखा है, उनके रूल के बारे लिखा है। ठीक है, देखो मोहम्मद बिन तुगलक का जो एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि सारे के सारे दिल्ली सुल्तान में से जितने भी दिल्ली सल्तनत के सुल्तान रहे उनमें से पढ़े लिखे सिर्फ मोहम्मद बिन तुगलक थे और कोई पढ़ा लिखा नहीं था। बाकी सब में से किसी ने पढ़ाई नहीं की थी, सारी लड़ाइयों में इतने ज्यादा रहे। मोहम्मद बिन तुगलक ने मेडिसिन भी पढ़ी थी, उसके अलावा उन्हें बहुत सारी लैंग्वेजेस भी आती थी, पर्शियन, अरेबिक, टर्किश और संस्कृत। ये फैक्ट भी याद रखना कि ये ओनली लिटरेट सुल्तान थे, सिर्फ इकलौते पढ़े लिखे सुल्तान थे सारे दिल्ली सल्तनत में से। ठीक है, <clears throat> मतलब इनके पहले में से, इसके बाद में से दो तीन पढ़े हैं, लोधीज भी पढ़े हैं, पर इससे पहले ये फर्स्ट थे, ओनली नहीं, ओनली वर्ड गलत हो जाएगा, फर्स्ट, ओनली वर्ड गलत होगा, फर्स्ट सुल्तान थे जो पढ़े लिखे थे, इससे पहले कोई भी पढ़ा लिखा नहीं था। देखो थर्टीन ट्वेंटी सेवन में मोहम्मद बिन तुगलक ने ऑर्डर भी पास किया था दिल्ली से दौलताबाद कैपिटल शिफ्ट करने का। ठीक है कि दिल्ली से दौलताबाद कैपिटल शिफ्ट करने का ऑर्डर भी उन्होंने पास किया था। ये ऑर्डर इसलिए पास किया गया था कि देखो अगर सेंटर ऑफ इंडिया में अगर वो आ जाएँगे तो यहाँ पे दो चीजें हो जाएँगी। एक तो नॉर्थ और साउथ इंडिया दोनों साइड के एम्पायर को कंट्रोल करना, दिल्ली में कैपिटल होने का मतलब है सिर्फ नॉर्थ की तरफ आप फोकस कर सकते हो। दूसरा, जैसे मैंने आपको बताया था, इल्तुतमिश के टाइम से ही मंगोल इन्वेजन्स का हमेशा खतरा बना रहता था और मोहम्मद बिन तुगलक के आते आते दिल्ली तक भी उनकी इन्वेजन्स हो जाती थी। मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे बहुत बारी हुआ है और दिल्ली में मोहम्मद बिन तुगलक को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज इस चीज़ के लिए भी किया जाता था कि मोहम्मद बिन तुगलक खुद अपना सारा का सारा किला बंद करके बैठ जाता था और बाकी सारे दिल्ली में इन्वेजन चल रही होती थी। तो ये सारी चीज़ के चलते हुए आपके मोहम्मद बिन तुगलक ने फैसला किया कि मैं सेंटर ऑफ इंडिया अपनी कैपिटल ले जाऊँ, दौलताबाद अपनी कैपिटल ले जाऊँ, जो आज के प्रेजेंट डे महाराष्ट्र में पड़ता है, ठीक है। पर <clears throat> एक तो मंगोल इन्वेजन से बच जाऊँगा और दूसरा ज्यादा बेटर कंट्रोल कर। पर हुआ क्या, ये फैसला कुछ ही सालों बाद दोबारा से रिटर्न करना पड़ा, क्योंकि यहाँ पे आपके साउथ इंडिया में आपके बहुत सारे रिवोल्ट होने से यहाँ से आपके दिल्ली सल्तनत का कंट्रोल भी एक तो छूट गया, तो खतरा बिल्कुल यहाँ पे भी पास आ गया, और ऊपर से दौलताबाद और इसके आसपास महामारी प्लेग फैल गया था, जिसके कारण लोगों की बहुत ज्यादा डेथ होने लग गई थी, सडन डेथ्स। तो इसके कारण उसे वापस अपनी कैपिटल दिल्ली लेके जानी पड़ी। तो बहुत बड़ा यहाँ पे गवर्नमेंट के ऊपर खर्चा आया, एक नई कैपिटल बनाई, दिल्ली के एक, एक दिल्ली के पूरे पार्ट के लोगों को अपने साथ शिफ्ट भी किया था उसने, ठीक है, कि दिल्ली के लोगों को ऑर्डर दे दिया था कि तुम अपने घर खाली करो, मेरे साथ दौलताबाद चलो, वहाँ जाके शिफ्ट हो, क्योंकि वहाँ पे मिलिट्री को ठहराना था दिल्ली के अंदर, तो दिल्ली का बहुत बड़ा पार्ट खाली भी करवा दिया था। फिर बाद में जब दौलताबाद में ये सारा चीज हुई, फिर सब लोगों को वापस भगा के वापस सबने जाना था, उसमें भी बहुत सारे लोग मर गए। इसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक का एक और जो ब्लंडर था, देखो हर्षा एम्पायर के टाइम से ही, पूरे दिल्ली सल्तनत के टाइम पे ही आपकी पूरी दुनिया में ना गोल्ड और सिल्वर की कमी लगातार चल रही थी, गोल्ड और सिल्वर के रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं थे, इसके कारण कोई ऑल्टरनेटिव सोचने जरूरी थे। तो यहाँ पे एक बहुत ही फ्यूचरिस्टिक चीज जो मोहम्मद बिन तुगलक ने सोची, पर उसे इम्प्लीमेंट करने का तरीका देखो, वो फर्स्ट नहीं थे जिन्होंने टोकन करेंसी का सिस्टम इम्प्लीमेंट किया। अब ये टोकन करेंसी क्या होती है? टोकन करेंसी का मतलब होता है कि देखो, आज जैसे हम जो मॉडर्न डे रूपी यूज करते हैं, रूपी जो नोट है, अपने आप में देखोगे तो वो एक कागज का टुकड़ा है। मैं आपको एक कागज के ऊपर दस रुपए लिख के दे दूँ, ठीक है, ऊपर रूपी टेन लिख के दे दूँ, क्या आप वो ले लोगे? नहीं लोगे। क्यों? क्योंकि फिर तो आप कहोगे ये सिर्फ एक कागज ही है, इसके ऊपर दस रुपए लिखे हुए हैं। पर अगर आप अपनी करेंसी वैसे देखोगे, वो भी तो कागज ही है, पेपर ही है, पर उसे हम करेंसी क्यों मान रहे हैं? क्योंकि उसके ऊपर गवर्नमेंट की गारंटी है, गवर्नमेंट गारंटी दे रही है कि हाँ, ये जो आपके पास दस रुपए हैं, इसके बदले आपको मार्केट में दस रुपए की वैल्यू का कोई भी सामान मिल जाए। ऐसी करेंसीज को टोकन करेंसी कहते हैं, जिनकी अपनी खुद की, देखो है तो पीछे कागज ही ना, कागज की एक्चुअल वैल्यू थोड़ी दस रुपए की है, बस गवर्नमेंट ने गारंटी दे दी है कि हाँ ये कागज का टुकड़ा कहीं लेके जाओगे आपको दस रुपए की वैल्यू इंश्योर हो जाएगी। वही दो हजार का नोट लगा लो, वो दो हजार के नोट की एक्चुअली जो उसका मटेरियल बना है वो दो हजार का थोड़ी है, पर कहीं गुना ज्यादा वो आपको मार्केट में महँगी चीज दिलवा रही है। ऐसी चीजों को कहते हैं टोकन करेंसी, जिसकी अपनी खुद की वैल्यू उतनी ज्यादा ना हो पर वो आपको मार्केट में उतनी वैल्यू डिलीवर करते, उन करेंसीज को कहते हैं टोकन करेंसी। तो दुनिया में गोल्ड और सिल्वर की कमी पड़ रही थी, तो आपके मोहम्मद बिन तुगलक ने ब्रास और कॉपर मेनली इनके सिक्के जारी करवाए और बोला ये ब्रास के सिक्कों के बराबर माने जाएँगे, ठीक है। तो यानी कि अगर आप गोल्ड और सिल्वर के सिक्के नहीं भी यूज कर रहे हो, जो सिक्का आपको गोल्ड का, जो आपका गोल्ड का सिक्का था वो जो आपको वैल्यू दिलवा रहा था, सेम वैल्यू आपको कॉपर के सिक्के पे मिलेगी, ठीक है, कोई फर्क नहीं होगा, दोनों एक दूसरे के बिल्कुल बराबर है। यानी कि अगर आपके पास गोल्ड है और आपके पास कॉपर का सिक्का है, बराबर वैल्यू। कॉपर की कोई कमी नहीं थी, ब्रास की कोई कमी नहीं थी, तो आराम से ये रिसोर्सेज पूरी हो सकती थी। अपने आप में आज भी हम टोकन करेंसी यूज करते हैं मॉडर्न वर्ल्ड में, तो अपने आप में इस आइडिया में कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ आई, जो सिक्के बनवाए गए अलग अलग टाइप के सिक्के बने, सिक्के सेम नहीं थे, दूसरा उनके अलग अलग शेप्स थे, अलग अलग साइजेस थे। और किसी के ऊपर देखो, आज जो हमारे जैसे मॉडर्न डे रूपी का भी सिक्का देखोगे, उसके ऊपर प्रॉपर डिजाइनिंग होती है, सब कुछ होता है, ताकि उसे बनाना मुश्किल हो लोगों के लिए, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक ने जो टोकन करेंसी ब्रास और कॉपर की बनवाई, ये बहुत ही सिंपल डिजाइन की और अलग अलग साइजेस, अलग अलग शेप्स, कोई फिनिशिंग प्रॉपर नहीं थी, कुछ नहीं था, बस बनवा दिए। अब यहाँ पे लोगों को एहसास हुआ कि हमारे घर पे ब्रास और कॉपर पड़ा है, अगर हम उसे पिघला लें, हम अपने खुद के सिक्के बना लेते, काम करने की जरूरत क्या पड़ेगी। तो लोगों ने अपने घर पे सिक्के बनवाने शुरू कर लिए। जब लोगों ने अपने घर पे सिक्के बनाने शुरू कर लिए, अपने आप ही इनकी पूरी की पूरी इकोनॉमी ही क्रैश हो गई, ठीक है। क्योंकि हर एक बंदा अब मार्केट में जब ये न्यूज़ फैलेगी, देखो आज भी अगर ये न्यूज़ फैलेगी कोई एक नोट जो है वो नकली है, लोग वो नोट लेना बंद कर देते हैं। यहाँ तो पता चल रहा है कि ब्रास और कॉपर ज्यादातर नकली ही घूम रहे हैं, लोगों ने घर पे बना के रखे हैं। तो मोहम्मद बिन तुगलक का ये पूरा का पूरा इनिशिएटिव फेल हुआ था। उसे बाद में ये सारे जितने मार्केट में सिक्के थे उसे वो सारे वापस लेने पड़े और उसके बदले गोल्ड और सिल्वर जारी करना पड़ा। तो लोगों ने अपने नकली सिक्के भी दे दिए और उसके बदले गोल्ड और सिल्वर ले लिया, तो और ज्यादा नुकसान मोहम्मद बिन तुगलक को उठाना पड़ा यहाँ, ठीक है। अब इसके बाद मुगल्स की बात करते हैं। देखो बाद में जो लोदीज और ये सारा पार्ट है ये हम मेन मेडिवल इंडिया में पढ़ेंगे। अब चलते हैं मुगल्स की तरफ। देखो जो मुगल्स थे, मुगल्स की जो लीनिएज थी, मुगल्स के जो।
हाँ हम जैसे बात करते हैं कि फादर साइड से वो किस साइड से थे और मदर साइड से किस साइड से थे। तो मदर साइड से वो जो चंगेज खान, जो मंगोल्स का सबसे बड़ा रूलर रहा है, और चंगेज खान दुनिया में वो राजा था जिसने एक्चुअली ज्यादातर दुनिया को जीता था। हम अलेक्जेंडर की बात करते हैं, अलेक्जेंडर ने दुनिया को नहीं जीता था। उस चंगेज खान बहुत बड़ा एम्पायर, ऑलमोस्ट सारा एशिया, इंडिया वाला पार्ट छोड़ के और इधर साउथ ईस्ट एशिया छोड़ के, बाकी ऑलमोस्ट सारा रशिया का एरिया, मंगोल मंगोल मंगोलिया तो खैर था ही, उसके अलावा सेंट्रल ये उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, फिर चाइना का सारा हिस्सा, फिर ये ईरान, इराक, ठीक है इस साइड पे, फिर नॉर्थ अफ्रीका सारा और आधा यूरोप, इतना बड़ा दुनिया में उसका एम्पायर था जब वो उसकी डेथ हुई है, ठीक है। तो मदर साइड से वो चंगेज खान को बिलोंग करते थे और फादर साइड से जो आपके टर्की, मॉडर्न टर्की और ईरान के जो रूलर थे तैमूर, उन्हें बिलोंग करते थे। तैमूर को इंडिया में अच्छा नहीं माना जाता क्योंकि तैमूर ने बहुत बार इंडिया में इन्वेड किया है और बहुत सारे इंडिया में लूट मचाई है, ठीक है, और लूट के साथ साथ बहुत सारे लोगों को मारा भी है। दिल्ली के अंदर भी, दिल्ली के, दिल्ली सल्तनत के टाइम पे जब तैमूर जब लूट मचाने आया तब आपके दिल्ली के अंदर ये माना जाता है तो तैमूर को अच्छा नहीं माना जाता, ठीक है। तो ये मॉडर्न पर्शिया जो ईरान, इराक और टर्की तक का ये सारा एरिया था, यहाँ का रूलर था तैमूर। तो मुगल्स की एंट्री देखो, वो उनके वंशज थे, ठीक है, उनके लीनिएज वहाँ से शुरू हुई। तो आपके बाबर इस चीज पे बहुत ज्यादा प्राउड महसूस करते हैं, खासकर के तैमूर, उनके फादर साइड से वो तैमूर के सक्सेसर रहे हैं, वो बहुत ज्यादा प्राउड रहे हैं क्योंकि बाबर ने अपनी खुद की ऑटोबायोग्राफी लिखी थी, तो बाबर ने ये सारी चीजें लिखी थी। देखो बाबर ने जो अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी थी ना, वो हिस्ट्री का बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है, क्योंकि राजे अक्सर जब किसी और से भी लिखवाते हैं, राजे अपनी तारीफों में ही चीजें लिखते हैं। पर बाबर ये था, बाबर जो चीज अच्छी थी उसे अच्छा लिखा है, पर जहां जहां बाबर हारा है, बाबर ने हार बारे भी लिखा है, क्यों हारा है, वो हर चीज को एनालाइज जरूर करता था। तो इस कारण वो एक बहुत ही हिस्ट्री का अच्छा रिकॉर्ड साबित होता है, ठीक है। तो वैसे ही जो मुगल्स की एंट्री थी वो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत से हुई थी 1526 में। तब लोदियों का राज था दिल्ली पे, इब्राहिम लोदी और बाबर की आपस में लड़ाई हुई, ठीक है। ये पहली लड़ाई थी जहाँ पे गन पाउडर, फायर आर्म्स और आर्टिलरी बहुत बड़े स्केल पे इंडिया में यूज हुई। देखो फर्स्ट नहीं थी, बाबर पहला राजा नहीं था जो इंडिया में गन पाउडर या आर्टिलरी लेके आया था, इंडिया में थी ये चीजें। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, ये प्रीवियस ईयर पेपर में, ये एनसीईआरटी की एग्जैक्ट लाइन है और प्रीवियस ईयर पेपर में एक लाइन आई हुई है कि बाबर सबसे पहले लेके आया था।
पहले नहीं अर्लीएस्ट बैटल है, यानी कि इससे पहले भी यूज होती थी, पर बाबर ने इन्हें बहुत इफेक्टिवली, अगर कभी ये आ जाए ना, ये चीज जरूर याद रखना, बाबर की सेना बहुत छोटी थी इब्राहिम लोदी के कंपैरिजन में, पर बाबर ने गन पाउडर आर्टिलरी का इतना इफेक्टिव यूज, तक फायर पावर बहुत हो तो वो छोटी सेना भी जीत सकती है। आज ये मॉडर्न वॉरफेयर में आज भी ये चीज लागू होती है और तभी इंडियन आर्मी अपने सारे रिफॉर्म्स कैरी आउट कर रही है, क्योंकि इस चीज का हमें एहसास है कि छोटी सेना बहुत बड़ा इफेक्ट दिखा सकती है। ठीक है, बस उसके पास लेटेस्ट वेपन्स हो, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी हो। अमेरिका इसी प्रिंसिपल पे काम करता है, दो उनकी सबसे बड़ी फौज भी है, पर जितनी वो फौज डिप्लॉय करते हैं वो हाईएस्ट टेक के साथ होती है, तभी वो बहुत जल्दी इंपैक्ट दिखा पाती है। ठीक है। <clears throat> अच्छा, अब मुगल्स के आपको देखो, यहाँ पे हम मुगल के राजाओं के बारे अभी नहीं पढ़ेंगे, हम मुगल के सिस्टम्स के बारे ज्यादातर पढ़ेंगे कि मुगल के एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम, रेवेन्यू सिस्टम वो क्या थे। आज का लेक्चर हमारा उसी चीज पे कंसंट्रेटेड है। देखो, मुगल्स जो थे वो किस सिस्टम में विश्वास करते थे कि थ्रोन पे कौन बैठेगा, क्राउन किसे मिलेगा। देखो, एक फर्क समझा दूं, जो इंडियन ज्यादातर किंगडम्स रहे हैं, ज्यादातर जो इंडियन यानी कि जो हिंदू किंगडम्स रहे हैं, सिख किंगडम्स रहे हैं, जिन्होंने बुद्ध किंगडम रहे हैं, जिन्होंने मतलब इंडियन रिलीजन्स अडॉप्ट किए और जो बाहर से आए, खासकर जो मुस्लिम किंगडम्स बने बाद में, <clears throat> ये जो आपके हिस्ट्री में अगर मैं फर्क बताऊं, एक कंसेप्ट में फर्क भी रहता था प्राइमोजेनिटर और अल्टीमोजेनिटर में। देखो, जो इंडियन ओरिजिन के और खासकर जो हिंदू थॉट ऑफ प्रोसेस था, वहां पे ये होता था कि जो सबसे बड़ा बेटा है, एल्डेस्ट सन है, फादर की डेथ के बाद थ्रोन इसे मिलेगा, मुकुट इसे मिलेगा, ये राजा बनेगा। ठीक है, तो अपने आप ही मतलब ज्यादातर ऐसा नहीं हुआ कि सारे ही इंडियन किंगडम्स में ऐसा हो रहा था। ऑब्वियसली कई लोगों को लालच होती है, छोटे बेटों को भी लालच हो सकती है कि थ्रोन मेरे पास आए, तो जब बड़े बेटे को मिलता था वो बगावत कर देते थे। ठीक है, कई बार ऐसा भी हुआ है कि जो राजा है वो अपने सबसे बड़े बेटे की, शायद उसके अंदर कुछ गुण नहीं है, उसे स्किप करके किसी और बेटे को थ्रोन देने की कोशिश करता था, तो बड़ा बेटा बगावत कर देता था। तो ऐसी लड़ाइयां हुई हैं। पर ज्यादातर अगर ट्रांजिशंस देखोगे जो, और जो प्रिंसिपल ऑफ बिलीफ था वो था प्राइमोजेनिटर, यानी कि जो सबसे बड़ा बेटा है वो राजा बनेगा जब राजे की डेथ हो जाएगी। जो राजे का सबसे बड़ा बेटा था उसे गद्दी मिलेगी। अल्टीमोजेनिटर क्या होता है? अल्टीमोजेनिटर ये आपके सेंट्रल एशिया से ज्यादातर ये प्रिंसिपल आया, तो मुगल्स तो खासकर इसे मानते थे। इसमें क्या होता है कि गद्दी के ऊपर सारे बेटों का बराबर हक है।
अल्टीमोजेनिटर में सारे बेटों का गद्दी के ऊपर बराबर हक है। होगा क्या, जैसे ही राजे की डेथ हुई, ये सारे बेटे आपस में लड़ पड़ेंगे, जो फाइनली जीतेगा, ठीक है, वो राजा बनेगा। तो अपनी पावर प्रूव करनी पड़ती थी अगर आपको गद्दी पे बैठना है। वहाँ पे बस अगर आप सबसे बड़े हो, प्राइमोजेनिटर का मतलब होता है जो सबसे प्राइम है, जो सबसे बड़ा बेटा है, वो अपने आप राजा बन जाएगा। अल्टीमोजेनिटर का मतलब है जो अल्टीमेटली अपनी पावर सबको मनवा पाएगा, वो गद्दी पे बैठेगा। ठीक है, कभी आपको ये अपने आप में स्टेटमेंट क्वेश्चन बन के आ जाएँगे, प्राइमोजेनिटर क्या होता है, अल्टीमोजेनिटर क्या होता है, ये चीज याद रखना। <clears throat> ठीक है, अब सिस्टम पढ़ते हैं कि सिस्टम के ऊपर आपका मुगल एम्पायर चलता था। देखो, हमने दिल्ली सल्तनत के टाइम इक्ता सिस्टम पढ़ा था और इक्ता को चलाने वाले होते थे इक्तदार। इक्ता सिस्टम होता था, इक्ता मतलब एक लैंड का हिस्सा दे दिया जाता था, जिस लैंड से जितना रेवेन्यू आएगा वो रेवेन्यू इक्तेदार का होगा। ठीक है, ये कोई ना कोई कमांडर होगा दिल्ली सल्तनत के अंडर। ठीक है, इस कमांडर को ये रेवेन्यू दे दिया जाएगा और इस रेवेन्यू के बदले इस कमांडर को कुछ ना कुछ सोल्जर्स जो उसे नंबर अलॉट किया जाएगा और कुछ ना कुछ घुड़सवार और ऑब्वियसली उनके लिए घोड़े भी, वो सब मेंटेन करने पड़ेंगे इसी रेवेन्यू से। अपना खर्चा भी उठाना है और इनका खर्चा भी उठाना है। ठीक है, ये एक तरह से सैलरी के तौर पे मिलता था, यही सैलरी होती। ठीक है, ये जो आपका रेवेन्यू है यही सैलरी है। ठीक है, ये सेम सिस्टम, इसी से मिलता जुलता सिस्टम आपके मुगल्स ने भी अडॉप्ट किया। इसे कहते थे मनसबदार। जो जमीन होती थी उसे कहते थे ये मनसब, जो मतलब इक्ता हो गया उस तरीके से यहाँ पे हो गया मनसब, और जिसे मिलता था वो होता था मनसबदार। ठीक है, बस इक्ता सिस्टम और मनसबदार में फर्क क्या है कि देखो जो इक्तेदार होता था ना, इक्तेदार अपने एरिया में लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए भी जिम्मेदार होता था। जो उसे एरिया अलॉट किया गया है, जो उसे लैंड अलॉट किया गया है, इक्ता अलॉट किया गया है, वहाँ पे उसे लॉ एंड ऑर्डर भी देखना है कि सब कुछ सही चलता रहे। मनसबदार सिर्फ रेवेन्यू मिलता था मनसबदार को, वो जो पीछे जमीन का टुकड़ा है ना मनसबदार वहाँ रहता था, ना मनसबदार वहाँ का लॉ एंड ऑर्डर देखता था, उसके लिए अलग ऑफिसर होते थे मुगल एम्पायर में। देखो ये क्यों किया गया था, ये इसलिए किया गया था, देखो किसी भी एरिया में एक पर्सन अगर रह रहा होगा और बहुत ज्यादा लंबे टाइम पे रह रहा होगा और प्लस उसकी वहाँ पे पूरा कंट्रोल चलता होगा, ऐसा हो सकता है कि वो वहाँ पे बगावत करे। तो मुगल्स ने ये सारा सिस्टम ना अलग-अलग कर दिया, जहाँ पे रेवेन्यू किसी और एरिया से आ रहा है, तुम।
पोस्टेड किसी और एरिया में हो, और तुम्हारा मनसब भी टाइम टू टाइम चेंज होता रहेगा। सारी जगहों पे दिल्ली के अंदर, मतलब सॉरी, जो मुगल सिस्टम था, यहाँ पे आपकी पोस्टिंग बदलियाँ भी होती रहती थी। जैसे आज सरकारी नौकरियों में बदलियाँ होती हैं, इनकी भी बदलियाँ होती रहती थी। उसके सिवा लैंड भी चेंज होता रहता। आज तुम्हारा लैंड कहीं और है, कल कहीं और होगा, ये बदलता रहेगा। तो ये अपने आप में उस जमीन को कभी भी कंट्रोल नहीं करते थे, ये सिर्फ वहाँ से रेवेन्यू लेते थे और कुछ नहीं। Only had the revenue right, ठीक है। इन्हीं मनसब को आप जागीर भी बोल सकते हो, क्योंकि जागीर वर्ड यूज होता था लैंड के लिए। मुगल जागीर वर्ड यूज करते थे लैंड के लिए, तो मनसब बस सैलरी के लिए यूज हो गया, ठीक है, वर्ड। तो ये जो आपको देखो अल्टीमेटली मनसब कितनी बड़ी जमीन अलॉट होगी, कितना रेवेन्यू अलॉट होगा, मतलब बेसिकली वो इस चीज पे डिपेंड करता था कि आपको कितनी जिम्मेदारियाँ दी गई हैं, यानी कि मुगल कोर्ट में आपका रैंक कितना है। देखो रैंक के लिए आपकी क्या चीज होती थी मुगल कोर्ट में, जो आपका रैंक होता था ये दो चीजों के ऊपर बेस्ड होता था। कितना बड़ा मनसब मिलेगा ये हमेशा डिपेंड करता था मुगल कोर्ट में रैंक कितना होगा। ये शुरू होता था 300 से, 300 से लेके 5000 तक आम लोगों के लिए रैंक होते थे, और 5000 प्लस जो आपके रॉयल परिवार के लोग हैं उनके लिए रैंक होते थे। ये रैंक क्या डिटरमाइन करेगा? देखो रैंक दो चीजों से बना होता था, एक ही वर्ड यूज करते थे जात, और दूसरा सवार। जात का मतलब है कि आप मुगल कोर्ट में कहाँ स्टैंड करते हो, कौन से पोजीशन पे। तो इन्होंने एक पूरी हायरार्की तैयार की हुई थी, कौन सबसे टॉप के लोग हैं, कौन उससे नीचे है, कौन उससे, इसलिए रॉयल परिवार के लोगों को सबसे ज्यादा रैंक मिला हुआ है। सवार का मतलब है कितने घुड़सवार, कितने हॉर्समैन मेंटेन करने, और जात के ऊपर ही डिपेंड करता था कि आपको कितने सिपाही मेंटेन करने, जैसे और कितने सवार मेंटेन करने, उसे वो अलग से बता दिया जाता था। जो राज परिवार के लोग होते थे ये ज्यादातर फौजी भी मेंटेन करते थे और ज्यादातर जमीन भी इन्हें मिल जाती होती थी। तो इस तरीके से, ठीक है, <clears throat> क्लियर है। मनसबदार और जगहों पे, जैसे मैंने आपको बोला कि और जगहों पे कुछ सर्विसेज निभाते थे, तो ये सारी सिविल और मिलिट्री पोस्ट यही कंट्रोल करते थे, बस जुडिशरी की पोस्ट ये कंट्रोल नहीं करते थे, ठीक है। तो ये जो आपके वजीर हो गए, बख्शी हो गए, फौजदार हो गए, सूबेदार हो गए, ये सारे के सारे आपके मनसबदार ही होते थे, अलग-अलग रैंक के लोग होते थे। आप जितने प्रमोट होते जाओगे, वजीर ऑब्वियसली प्राइम मिनिस्टर है, काफी बड़ा रैंक है, ठीक है, सबसे हाईएस्ट रैंक यहीं तक पहुंचेगा। तो जितने आप ऊपर तक जाते जाओगे उतना आपका रैंक बढ़ता जाएगा, उतनी आपके लैंड बढ़ता जाएगा, उतना आपका रेवेन्यू बढ़ता जाएगा, उतने आप मतलब अमीर भी होते जाओगे। और प्लस मुगल कोर्ट में आपकी जो जात है, जो आपका स्टेटस है, वो भी बढ़ता जाएगा।
ठीक है, इस तरीके से ये सारा मनसबदार सिस्टम था। नेक्स्ट, अब देखो मनसबदार, <clears throat> यही चीजें यहाँ पे लिखी हुई हैं जो मैंने अभी आपको सब कुछ समझा दिया है। ठीक है, रैंक, रैंक दो चीजों पे, जात और सवार, इन दो चीजों पे बना हुआ था। ठीक है, इसी चीज के बेसिस पे सैलरी मिलती थी। ठीक है, एक तो स्टेटस और दूसरा कितने आपको पे मिलेगा सब कुछ, और इसके बदले आपको मिलिट्री रिस्पॉन्सिबिलिटी निभानी होती थी, सवार मेंटेन करने होते थे, वो सब कुछ। तो ये मनसबदार का ये पूरा सिस्टम यहाँ पे आप एक बारी चाहे इस वीडियो को रोक के ये सारा पढ़ भी सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ जागीर। किस किस टाइप की जागीरें होती थी। देखो लैंड किस किस टाइप का होता था। देखो सबसे पहले तो तनख्वाह जागीर। तनख्वाह जागीर जैसे मैंने आपको बताया जो मनसबदारों को मिलते हैं तनख्वाह, सैलरी। आज भी हम ये वर्ड यूज करते हैं तनख्वाह, सैलरी के लिए। कोर्ट को सर्विस दे रहे हो उसके बदले जो आपको जमीन अलॉट हो रही है, जो मनसब अलॉट हो रहा है, उसे कहते थे तनख्वाह जागीर। ये सिर्फ तब तक मिलेगी जब तक आप मुगल कोर्ट की सर्विस कर रहे हो, और ये ट्रांसफरेबल होती थी। हर तीन चार साल बाद अगर आपकी लेट्स सपोज आज जमीन नॉर्थ इंडिया में है, बाद में से साउथ इंडिया में कर दिया जाएगा, फिर वेस्ट इंडिया में, बदलते रहेंगे इस चीज को, ताकि एक सिंगल पर्सन का एक सिंगल एरिया में कभी भी कंट्रोल ना बने। ठीक है, उसकी जमीन भी फिक्स, उसे कभी ये भी ना लगे कि मेरी ओनरशिप है जमीन के ऊपर। नहीं, क्लियर होना चाहिए सिस्टम। ये मुगल को, मुगल्स में प्रॉब्लम ही इसलिए आई बाद में जाके, बाद में जागीरों की कमी पड़ने लगी औरंगजेब के टाइम से। औरंगजेब का बस कंट्रोल बहुत ज्यादा था, प्रॉब्लम तब से आने लगी थी कि जागीरें कम पड़ने लगी थी, लोगों को वेट करनी पड़ती थी तनख्वाह जागीर के लिए। ठीक है, और उसके बाद आपस में ही फिर जागीरों को लेकर कंपटीशन शुरू हो गया, कोर्ट के अंदर पॉलिटिक्स शुरू हो गई। ऐसी सारी चीजों ने ही बाद में मुगल एम्पायर को बर्बाद किया है। और बहुत सारे जो पावरफुल, अ, मनसबदार थे उन्होंने अपनी ये ट्रांसफरेबल, मतलब जो जमीन शिफ्ट होती रहती थी, पोस्टिंग होती रहती थी, वो बंद ही करवा ली। तो इस कारण उनका होल्ड बनने लगा अपनी जमीन के ऊपर, और वहीं से प्रॉब्लम आया। जो Hyderabad as a different, empire बन गया था, किंगडम बन गया था, वो इसलिए बना था। वहां पे चिन क्लिच खान एक आपके पर्सन रहे हैं मुगल कोर्ट में, उनका होल्ड, वो मनसब था, उनका मनसब था हैदराबाद का। बाद में उन्होंने जब देखा कि मुगल कोर्ट में रहने का कोई ज्यादा फायदा नहीं, बल्कि अपना एम्पायर बना लूं, उन्होंने अप, अपने मनसब में चले गए। वहां पे जो पर्सन कंट्रोल कर रहा था उसे मार डाला और अपना मनसब चलाने लगे। मुगल राजे औरंगजेब के बाद इतने स्ट्रांग थे ही नहीं कि।
अपनी पावर मनवा पाए किसी और से पढ़ेंगे, ठीक है। इसके अलावा ये मतलब ट्रांसफर हर तीन चार साल बाद आपकी ट्रांसफर्स हो जाती थी। उसके बाद जागीर, ऐसी जागीरें जो किसी को किसी कंडीशन पे मिली हैं, किसी शर्त पे मिली हैं, उन्हें कहते थे मशरूत जागीर। शायद जब शर्त पूरी होगी तब ये जागीर वापस ले ली जाए, ठीक है, ये भी सारे ऑप्शन होते थे। उसके बाद जो आपके एक और जागीर थी जो किसी को सर्विस के बदले जो आपका एम्परर था, मुगल एम्परर था, उसने खुश होके गिफ्ट के तौर पे दी है, ठीक है, उसे कहते थे इनाम जागीर, ठीक है। उसके बाद अगर कोई देखो किसी एरिया में कोई बड़ा राजा या कोई पावरफुल जो जमींदार होते थे, मुगल कोर्ट इस चीज में हमेशा होता था कि जितने लोगों को जोड़ा जा सकता है ना जोड़ लो, वो रिवोल्ट ना करें। तो लेट्स सपोज एक राजा था जो राजस्थान के अंदर उसका कोई किंगडम था, ये सारा उसका किंगडम था। अब ये सारा किंगडम उसका मुगल एम्पायर में मर्ज किया जा रहा है, तो उसके कुछ तो ऐसे किले होंगे ना जो उसके अपने पर्सनल वो रखना चाहेगा। ऐसे किले और उन किले के आसपास के कुछ जो गाँव थे वो उसकी फैमिली के नाम ही कर दिए जाते थे कि ये इन इस जमीन के ऊपर और इन किलों के ऊपर हम क्लेम नहीं करेंगे, बाकी सारा आपका एम्पायर हम मुगल एम्पायर में मर्ज कर रहे हैं, ठीक है। ये जो कुछ जमीनें ऐसे उनके कंट्रोल में रह जाती थी, इन्हें कहते थे वतन जागीर। ये हेरिडिटरी होती थी, उसी परिवार के पास रहती थी और ये इनकी कोई ट्रांसफर्स नहीं होती थी, क्योंकि आपका फैमिली लैंड तो हमेशा वही रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से बाकी ये है कि हाँ, इनमें से कोई भी जागीर किसी भी चीज में कन्वर्ट कभी भी की जा सकती है, वो एम्परर की अपनी मर्जी है, क्योंकि एम्परर ही अलॉट करता था, एम्परर जैसे मर्जी चेंज कर सकता है। नेक्स्ट जो चीज है आपका रेवेन्यू सिस्टम। देखो अकबर जब इंडिया के अंदर आए, अकबर से पहले जो आपके कंट्रोल, जिन्होंने पहले इंडिया को बहुत बेहतरीन तरीके से कंट्रोल किया था, बीच में ना एक थोड़ा सा टाइम रहा था सूरी एम्पायर का। अपने आप में सूरी जो डायनेस्टी थी ये पंद्रह साल चली थी, पर जो इसके मेन रूलर थे ना शेर शाह सूरी, वो सिर्फ पांच साल ही राज कर पाए थे। बाकी उसके बाद उनके आगे फॉरवर्ड वो उनकी डेथ हो गई थी शेर शाह सूरी की। वो एक तोप के पीछे खड़े थे जो और राजस्थान में कैंपेन कर रहे थे, वो तोप उल्टी चल पड़ी, तो वो काफी ज्यादा पहले जख्मी हो गए और फिर उनकी डेथ हो गई। तो शेर शाह सूरी सिर्फ पांच साल इंडिया में राज कर पाए थे, पर शेर शाह सूरी का राज इंडिया में आज भी माना जाता है, क्योंकि शेर शाह सूरी ने सिर्फ पांच साल राज किया था। क्योंकि ये कहाँ माना जाता है, क्योंकि जब कहते हैं आज की सरकारें कहते हैं कि पांच साल रेवोल्यूशन के लिए बहुत कम है, देश को बदलने के लिए बहुत कम है। शेरशाह सूरी ने पाँच साल में इंडिया का रुख बदल के रख दिया, जितना उनका एम्पायर था उसका सारा रूप बदल के रख दिया था। जो GT road, Grand Trunk Road, जो चार सड़कें बनाई थी इंडिया को क्रॉस करती हुई, वो शेरशाह सूरी ने बनवाई थी, जिससे उनकी आर्मी ज्यादा तेज, उन्होंने आर्मी के लिए ऑब्वियसली बनाई थी, पर ट्रेडर सारे उसे यूज कर सकते थे। कि आपके जीटी रोड्स बनवाई चार, जिससे आपकी आर्मी ज्यादा तेज मूव कर सके और ऑब्वियसली ट्रेड को भी फायदा हुआ। इसके अलावा शेरशाह सूरी के टाइम पे एम्पायर इतना ज्यादा सेफ बना दिया गया था कि आपके एक राइटर ने लिखा हुआ है कि अगर एक बुजुर्ग औरत, ठीक है, बुजुर्ग औरत मतलब ये एक्चुअल उसने सीन नहीं देखा, पर राइटर्स का एक लिखने का ढंग होता है जिससे वो एक इनडायरेक्ट मीनिंग बताना चाहता है। देखो बुजुर्ग औरत से हम पहले ही, मतलब उस जमाने में तो खासकर ऊपर से अगर बुजुर्ग है, बुजुर्ग है तो वैसे ही बॉडी में जान कम होगी, कोई भी अगर उनके ऊपर हमला होता है तो ऑब्वियसली वो रेजिस्ट नहीं कर पाएँगी। वो एक बुजुर्ग औरत रात के अंधेरे में, रात के अंधेरे में ऑब्वियसली रात के अंधेरे में डाका डालना ज्यादा आसान है क्योंकि पता ही नहीं चलेगा कौन कहाँ से आ गया, ना शक्ल दिखेगी। रात के अंधेरे में अपने सिर के ऊपर एक खुली टोकरी में, ठीक है, तो खुली टोकरी दिख रहा है, टोकरी में क्या है, सोना भर के भी लेके जा रही है ना, ऑब्वियसली सोना कोई देखेगा, बुजुर्ग औरत रात के अंधेरे में सोना भर के लेके जा रही है, कोई भी हमला कर देगा। तो राइटर के लिखने का स्टाइल है कि अगर रात के अंधेरे में कोई बुजुर्ग औरत सिर के ऊपर खुली टोकरी में सोना भी लेके जा रही है ना, किसी में हिम्मत नहीं थी कि उससे वो सोना छीन ले, क्योंकि पता था सजा बहुत बुरी मिलेगी, ठीक है, और पकड़े जाओगे जाओगे। इतने ज्यादा जासूस, इतने ज्यादा बेहतरीन सिस्टम बना के रखा था कि आपके शेरशाह सूरी के एम्पायर को माना जाता है। तो शेरशाह सूरी ने एक आपके रेवेन्यू सिस्टम भी डेवलप किया था। इसी रेवेन्यू सिस्टम को बाद में अकबर, मतलब उनकी डेथ हुए कोई बहुत साल हो गए, और जब बाद में अकबर को दोबारा से गद्दी मिली, मुगल एम्पायर वापस आ गया था। बीच में ये पंद्रह साल मुगल एम्पायर था नहीं इंडिया में, तब सूरी डायनेस्टी आ गई थी। तो आपके अकबर ने इसी सिस्टम को आगे मॉडिफाई करवाया। उन्होंने जिम्मेदारी दी एक राजपूत राजा, राजा टोडरमल को। राजा टोडरमल ने जो सिस्टम बनाया रेवेन्यू सिस्टम, उसका नाम रखा गया जब्ती या दस साला सिस्टम, टेन ईयर सिस्टम, ठीक है। दस साल बाद इसे रिवाइज किया जाना था, दस साल का एवरेज लेना था कि क्या प्रोड्यूस है, कितना प्राइस रखना है। तो पहले दस साल का रिकॉर्ड और उसके बाद अगले दस दस साल बाद revenue time to time change होगा, ठीक है। तो वन थर्ड।
शेयर मिलना था ज़्यादातर जगहों पे जो आपका प्रोड्यूस उगना था, मतलब वन थर्ड जो भी रेवेन्यू होगा उसका वन थर्ड आपके राजे का होगा। अब इस जब्ती सिस्टम में क्या था, बेसिकली इस जब्ती सिस्टम में आपके सारे लैंड को मेजर करवाया गया। ज़्यादातर जगहों पे आपका जो रेवेन्यू था वो कैश कैश में लिया जाता था। देखो जो टैक्स होता है ना उस जमाने में दो चीज़ों में, कैश और काइंड, किसी भी चीज़ में दिया जा सकता था ओरिजिनली। तो इसका क्या मतलब है, कैश का मतलब है कि जितनी पेमेंट बनती है उतने सोने या चांदी के सिक्के आप पे कर दो। काइंड का मतलब है कि अगर आपके पास पैसे नहीं है, जितनी लेट्स सपोज एक किसान है, किसान की जितनी फसल है उसका वन थर्ड हिस्सा वो फसल का दे दे, आगे एम्पायर खुद बेच लेगा, खुद कर लेगा। तो ज्यादातर जगहों पे, पर मुगल जो सिस्टम था इसमें ज्यादातर जगहों पे कैश ही लिया जाता था, पर रेयरेस्ट कई जगहों पे आपके काइंड भी ले लिया जाता था अगर लगता था कि हाँ इसका कोई और चारा नहीं है। तो ये फिक्स नहीं था। अगर ये आता है कि सिर्फ कैश ही लेते थे, वो स्टेटमेंट गलत होगी। Total collection of revenue only cash, ठीक है। टोटल कलेक्शन जो फाइनल कलेक्शन आती थी वो सिर्फ कैश में आती थी, क्योंकि जितना एक्स्ट्रा बाकी चीजें काइंड में भी आ गई वो सारी बेच दी जाती थी और फाइनली कैश ही लिया जाता था, क्योंकि काम ही कैश आना है, ठीक है। तो इस तरीके से सब कुछ कलेक्ट करके रखा जाता था। अब इसके कारण आपके जो लैंड थे, देखो आपके जो जब्ती सिस्टम था इसके अंदर आपके लैंड को फिर अलग-अलग कैटेगरीज में बांटा गया कि कितने साल बाद आपके फुल रेवेन्यू कलेक्ट करना है। देखो जो सबसे फर्टाइल लैंड थे, जो कंटिन्यूअसली जिन्हें कल्टीवेट किया जाता है, लगातार वहां फसलें उगाई जा रही हैं, हर साल फुल रेवेन्यू जहां से लेना है उन्हें कहते थे पुलाज। ऐसे लैंड जो पहले इतने फर्टाइल नहीं हैं उनसे क्या होता था, उन्हें कहते थे परौती। यहाँ पे क्या होता था, दो साल बाद फुल रेट चार्ज होता था, मतलब पहले पहला साल आधा रेट, फिर उससे थोड़ा ज्यादा, दो साल बाद आपके तीसरे साल में फुल रेट, फिर फिर से कम। इस तरीके से ये सिस्टम चलता था। उसके बाद ऐसी जमीनें जो पहले तीन चार साल बिल्कुल ही खाली छोड़ दी जाती थी और उसके बाद उस पे मतलब पांचवें साल जाके कुछ उगाया जाता था, मतलब चौथे पांचवें साल जाके कुछ उगाया जाता था, उन्हें कहते थे चच्चर। और उस साल उसके ऊपर फुल रेट आपका लगता था। थर्ड ईयर ऑनवर्ड सारा फुल रेट लगना शुरू हो जाता था, थर्ड और फोर्थ। और फिर जब दोबारा से वो बंजर होने लगी फिर खाली छोड़ दी। जितना टाइम खाली छोड़ोगे तब कोई रेवेन्यू नहीं है। जब आपने लगाना शुरू किया तो पहले साल थोड़ा सा रेवेन्यू और फिर थर्ड ईयर तक जाते हुए फुल रेवेन्यू हो जाता। और लास्ट है बंजर जमीनें, जहां पे बहुत ही कम प्रोडक्टिविटी है, वेस्ट लैंड है, यहाँ पे पांचवें साल जाके कहीं आपका फुल रेट चार्ज होता था। जो जब आप उगाना शुरू करोगे पहले साल थोड़ा, उससे थोड़ा, उससे थोड़ा, जब पांचवा साल आ जाएगा तब फुल रेट लगेगा। तो पहले आप धीरे धीरे बढ़ाओ। तो टाइम देते थे वो, ऐसा नहीं था कि हर जगह पे लूट मचाई हुई थी, कि टाइम दे रहे थे वो कि आप सबसे पहले अपनी लैंड को रिस्टोर करो, उसके ऊपर उगाना शुरू करो। आपको स्टार्टिंग में ही सारा रेवेन्यू देने की ज़रूरत नहीं, वो जो सबसे फर्टाइल ज़मीन है बस वहाँ पे लगातार टैक्स लगता था, बाकी जगहों पर नहीं। ठीक है, तो ये था आपका आज का लेक्चर। मिलते हैं आपको कल के लेक्चर में। Thank you and see.